हाय, इस वीडियो में जानेंगे प्राइस एक्शन और ऑप्शन चेन के डेटा की मदद से कैसे हम लोग bank nifty में रिवर्सल पे ट्रेड में एंट्री कर सकते हैं और कैसे एग्जिट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम एग्जांपल लेंगे पिछले वीक के डेटा में। तो यहाँ पे आप लोगों के सामने हम bank nifty का चार्ट ओपन किए हैं फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे। तो अगर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे चौदह मार्च के दिन हम लोगों के यहाँ bank nifty में कोई भी रिवर्सल का सिग्नल नहीं मिला है और आप लोग देख सकते हैं कंटिन्यू हम लोगों की bank nifty का प्राइस ऊपर गया है। अगर आप लोग ऑप्शन चेन का डेटा रिकॉर्ड करते हैं तो जो भी क्राइटेरिया हम आप लोगों को बताए हैं रिवर्सल के लिए, उस सेटअप पे आप लोगों को कभी भी यह सिग्नल नहीं मिला है कि यहाँ से हम लोग की मार्केट रिवर्स हो सकती है, पूरे दिन कभी भी नहीं मिला है। फिर अगर हम बात करें यहाँ पे पंद्रह मार्च के दिन, तो पंद्रह मार्च के दिन अगर आप लोगों के पास अगर ऑप्शन चेन का डेटा होगा तो हम लोगों के यहाँ पे दस बज के पैंतीस मिनट की जो एक ग्रीन कैंडल बनी है, हम लोगों को इस जगह पे एक बार सिग्नल मिल गया था कि यहाँ से हम लोग की मार्केट एक बार यहाँ से रिवर्स हो सकती है। और उसके बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि हम लोग की मार्केट नीचे आई है। लेकिन अगर यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो हम लोगों की मार्केट एक कंटिन्यू अप ट्रेंड में थी। जैसे यहाँ पे हम आप लोगों को एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके दिखाते हैं। यहाँ पे जो हम लोगों का एक स्विंग लो है, यहाँ से हम इसे मैच कराते हैं, एक यहाँ पे एक स्विंग लो है। तो इन दोनों लो को अगर हम मैच कराते हैं तो आप लोग हमेशा एक चीज़ को ध्यान रखिए, सबसे पहले कभी भी अगर आप लोग एंट्री कीजिए तो प्राइस एक्शन को पहले देखिए। अगर आप लोग देखेंगे तो हम लोग की मार्केट इस हम यहाँ पे इस लाइन को हम एक बार डिलीट कर देते हैं। अगर आप लोग देखें तो यहाँ पे हम लोग की मार्केट में लो लगा है bank nifty में। फिर हम लोग की मार्केट यहाँ bank nifty यहाँ से एक बार यहाँ पे नीचे आया है, फिर यहाँ पे ऊपर गया है, फिर यहाँ पे एक छोटा सा करेक्शन आया है। अगर आप लोग देखें तो यहाँ पे हम लोग का जो लो लगा है हायर लो लगा है। फिर इसके बाद हम लोग की मार्केट यहाँ पे ऊपर आई है और यहाँ पे फिर एक लो लगा है। तो यहाँ पे अगर आप लोग देखेंगे तो यहाँ पे जो भी यहाँ पे लो लगा है, तो यहाँ पे अगर आप लोग देखें तो हम लोग का हमेशा यहाँ पे हायर लो बना हुआ है और कंटिन्यू हम लोग की मार्केट अप ट्रेंड में थी। फिर यहाँ पे लो लगने के बाद अगर आप लोग देखें तो फिर हम लोग की जो bank nifty का प्राइस है यहाँ से कंटिन्यू इस ट्रेंड को किया है, फिर यहाँ पे न्यू हाई लगा है और यहाँ पे जो लो लगा है या आप लोग देखें तो इस लो के ऊपर यानी कि यहाँ पे हम लोग का हायर लो लगा है, फिर यहाँ पे हम लोग को मार्केट ऊपर जाती है। तो यहाँ पे जब हम लोग को यहाँ पे रिवर्सल का सिग्नल मिलता है तो हम लोग को यहाँ पे तुरंत एंट्री नहीं करना है। हम लोग यहाँ पे तभी एंट्री करेंगे अगर हम लोग को यहाँ पे मार्केट को नीचे आना है। तो यहाँ पे जो हम लोग का ये लो लगा है, इस लो को अगर हम लोग की bank nifty का प्राइस अगर यहाँ पे ब्रेक करती, यहाँ पे जो हम लोग के यहाँ पे प्राइस नीचे आया है, अगर यह प्राइस यहाँ पे नो आ करके या अगर इस लेवल के नीचे अगर चला आता, तब हम लोग यहाँ पे अपने एक ट्रेड में एंट्री कर सकते थे और यहाँ से हम लोग का फ्रेश सेल की पोजीशन बन सकती थी। लेकिन अगर आप लोग देखेंगे तो हम लोग की जो प्राइस है, फिर यहाँ से हम लोग का एक हायर लो लगा और फिर यहाँ से प्राइस ऊपर चला गया है। फिर अगर हम लोग को यहाँ पे फ्रेश सेल की जब पोजीशन बनेगी तो हम लोग इस जो हम लोग का यहाँ पे लो लगा है, फिर हम लोग को यहाँ पे वेट करना था कि अगर हम लोग के bank nifty का प्राइस, इस चार्ट को हम बड़ा कर देते हैं, अगर इस प्राइस के नीचे अगर कोई फाइव मिनट की कैंडल क्लोज करती है तब हम लोग यहाँ पे एंट्री कर सकते हैं। यहाँ पे हम आप लोगों को एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके दिखाते हैं। अगर आप लोग इस लो से और इस लो को अगर मैच कराते हैं तो आप लोगों को यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन भी देखने को मिल सकती है। तो अगर आप लोग प्राइस एक्शन के हिसाब से अगर आप लोग एंट्री लेते हैं तो यहाँ पे ट्रेंड लाइन को ब्रेक होने के बाद आप लोगों को हमेशा वेट करना चाहिए जो पिछला स्विंग लो है अगर वह ब्रेक होता है तब जा कर के हम लोगों को यहाँ पे एंट्री ले सकते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कि हम लोगों को यहाँ पे जो ये कैंडल बनी है रेड कैंडल, जो कि बारह बज के पैंतीस मिनट की कैंडल है, इस कैंडल ने हम लोगों की जो ये लो लगा था जो कि ग्यारह बज के पंद्रह मिनट की कैंडल है या bank nifty का, तो इस लो को ब्रेक किया और इसके नीचे फाइनली क्लोज दिया है। और यहाँ पे हम लोगों का जो ट्रेड बना है लगभग पैंतीस हज़ार तीन सौ इकसठ के आसपास हम लोग को यहाँ पे एंट्री मिला था। तो यहाँ पे अगर आप लोग दें तो जो फर्स्ट टारगेट हम लोग को निकल करके आएगा यह लेवल आ रहा था, और अगर इसे ब्रेक करता है मार्केट तो हम लोगों को यहाँ पे कंटिन्यू और बड़ा फॉल देखने के लिए मिल सकता था। तो यहाँ पे फाइनली अगर आप लोग देखें तो यहाँ पे जो हम लोग का लो लगा है बारह बज के पैंतालीस मिनट पे अगर आप लोग डेटा रिकॉर्ड किए होंगे तो वहाँ पे आप लोगों को एक बार सिग्नल मिला था कि यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग हुई है। और इसके बाद अगर आप लोग देखें तो जो हम लोग के यहाँ पे bank nifty का प्राइस है यहाँ पे ये सस्टेन नहीं किया है और यहाँ पे कोई भी ग्रीन कैंडल नहीं बनी और यहाँ पे फिर इस लो को ब्रेक कर दिया और यहाँ फिर फाइनली हम लोग को एक अच्छा खासा टारगेट मिला है। और जो हम लोग इसके बाद जो रिवर्सल का सिग्नल मिला था दो बज के पच्चीस मिनट पे मिला था। तो इसे हम एक बार आप लोगों को ऑप्शन चेन के डेटा में दिखा देते हैं। यहाँ पे हम चेंज इन open interest का डेटा कॉल साइड का ओपन किए हैं। अगर आप लोग कॉल साइड का डेटा देखते हैं तो दस बज के पैंतीस मिनट पे अगर आप लोग देखेंगे तो पैंतीस हज़ार पाँच सौ के स्ट्राइक प्राइस पे यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि दस बज के पैंतीस मिनट पे दो लाख से एवो की पोजीशन क्लोज हुई है। तो अगर हम बात करें यहाँ पे पंद्रह मार्च के दिन तो हम लोगों का उस दिन था ट्यूसडे का दिन। तो ट्यूसडे के दिन हम लोग दो लाख से ऊपर अगर कोई भी open interest क्लोज होता है किसी भी स्ट्राइक प्राइस पे तो अब हम लोग उसे अपने एनालिसिस में इंक्लूड करते हैं। तो अगर आप लोग देखेंगे तो जो दस बज के पैंतीस मिनट यहाँ पे जो प्रॉफिट बुकिंग का सिग्नल मिला है कॉल साइड में लगभग इसी ग्रीन कैंडल में मिला है, जो कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं दस बज के पैंतीस मिनट के चार्ट है। फिर इसके बाद यहाँ पे हम लोग की मार्केट यहाँ पे एक बार थोड़ा सा करेक्ट हुआ, फिर थोड़ा सा यहाँ पे ऊपर गया। यहाँ पे अगर आप लोग देखें तो हम लोग को यहाँ पे मार्केट में एक एम पैटर्न बना हुआ है। यहाँ पे अगर आप लोग इसे ड्रॉ करते हैं तो हम लोग को यहाँ पे एक एम पैटर्न मिल जाएगा और इसके बाद हम लोग की प्राइस यहाँ से कंटिन्यू नीचे आ जाए। फिर इसके बाद अगर हम लोग को यहाँ पे जो सिग्नल मिला था पुट साइड में बारह बज के पैंतालीस मिनट पे, तो इसे मैं आप लोगों को दिखा देते हैं। यहाँ पे हम पुट साइड का डेटा ओपन किए चेंज इन open interest का। तो यहाँ पे अगर आप लोग देखें तो बारह बज के पैंतालीस मिनट पे पैंतीस हज़ार पाँच सौ के स्ट्राइक प्राइस की पोजीशन क्लोज हुई थी दो लाख से एवो की।
फिर इसके बाद अगर आप लोग देखें तो यहाँ पे प्राइस हम लोगों का bank nifty का थोड़ी देर होल्ड किया, तो यहाँ पे अगर आप लोग देखें जैसे इस लो को ब्रेक किया bank nifty का प्राइस, यहाँ पे हम लोगों को सीट में कोई भी रिवर्सल का सिग्नल नहीं मिल रहा था ऑप्शन चेन के डेटा में, और फाइनली हम लोगों को सिग्नल मिला है दो बज के पच्चीस मिनट पे। तो यहाँ पे अगर आप लोग देखें दो बज के पच्चीस मिनट पे जो हम लोग को यहाँ पे सिग्नल मिला है, ये हम लोग को मिक्स सिग्नल मिला था। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि हम लोग को यहाँ पे पैंतीस हज़ार के स्ट्राइक प्राइस पे प्रॉफिट बुकिंग का सिग्नल मिला है। और अगर आप लोग यहाँ पे देखेंगे चौंतीस हज़ार के स्ट्राइक प्राइस पे जो सिग्नल मिला है, इसे हम लोग शॉर्ट कवरिंग के लिए कंसीडर कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे सबसे पहले हम लोग को देखना चाहिए प्राइस कैसा बना है। अगर आप लोग यहाँ पे प्राइस देखेंगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे एक हम लोग को ग्रीन कैंडल मिला हुआ है। अगर यहाँ पे ग्रीन हो या रेड हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन अगर आप लोग यहाँ पे पावर देखेंगे तो यहाँ पे बुल्स की पावर ज़्यादा थी, यानी कि यहाँ पे जो भी पोजीशन है यहाँ पे बड़े प्लेयर की यहाँ पे क्लोज हो चुकी है। तो यहाँ पे जैसे ही कैंडल क्लोज होती है आप लोगों को अगर सिग्नल मिल जाता है मिक्स, तो यहाँ पे आप लोगों को प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। और अगर यही कैंडल जैसे यहाँ पे ग्रीन बनाए, अगर यह ऊपर क्लोज ना होकर के अगर हम लोग यहाँ पे रेड कैंडल बनता, अगर यह नीचे क्लोज होता तब हम लोग यहाँ पे वेट कर सकते थे नेक्स्ट टाइम। और यहाँ पे हम लोग कैसे वेट करना है कि जब तक यहाँ पे जैसे हम लोग की position out of the money में और इन द मनी में, जहाँ भी पोजीशन अगर लगातार यहाँ पे कंटिन्यू अगर यहाँ पे नीचे भी दो लाख से एवो अगर पोजीशन क्लोज होती, जैसे दो बज के तीस मिनट पे, दो बज के पैंतीस मिनट पे या दो बज के चालीस मिनट पे, यानी कि जब तक यहाँ पे आउट ऑफ द मनी की पोजीशन क्लोज हो रही हो या इन द मनी और आउट ऑफ द मनी दोनों एक साथ अगर क्लोज होती है, तो जब तक यहाँ पे पोजीशन क्लोज होगी तब तक हम अपने ट्रेड में बने रहेंगे। और जैसे ही यहाँ पे पोजीशन क्लोज होना बंद हो जाती है हम लोग अपने पोजीशन को क्लोज कर देंगे। यहाँ पे क्या होगा कि तो यहाँ पे जो शॉर्ट कवरिंग की रैली है वह हम लोगों से यहाँ पे मिस नहीं होगी। तो यहाँ पे अगर आप लोग 16 मार्च के अगर डेटा अगर देखे होंगे तो 16 मार्च के दिन हम लोगों को यहाँ पे कोई भी अपने एक्सेल शीट में सिग्नल नहीं मिला था ट्रेड करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे कोई बिग प्लेयर यहाँ पे एक्टिव नहीं थे और यहाँ पे हम लोगों के मार्केट एक छोटे से रेंज में ट्रेड की। एक चीज़ का आप लोग हमेशा ध्यान रखिए कि जब भी हम लोग की मार्केट बहुत ज़्यादा गैप अप या गैप डाउन होता है तो हो सकता है कि हम लोग की मार्केट एक रेंज में ट्रेड करे। जैसे अगर आप लोग देखें तो 16 मार्च के दिन हम लोग की मार्केट एक रेंज में ट्रेड की है और आप लोग देखें तो उस दिन बिग प्लेयर भी एक्टिव नहीं थे। तो यहाँ पे हम लोगों को एक्सेल शीट से भी कोई भी सिग्नल नहीं मिला था, न बाइंग के लिए न सेलिंग के लिए। और आप लोग हमेशा एक चीज़ का ध्यान रखिए कि आप लोग को जब तक किसी डेटा पॉइंट में कोई ट्रेड ना मिले या कोई सिग्नल ना मिले तब तक आप लोग कभी भी एंट्री मत कीजिए, भले ही आप लोगों को वीक में एक दिन ही ट्रेड करने के लिए क्यों ना मिले। अगर आप लोगों को अगर पैसा बचा रहेगा तो वीक में अगर आप लोग एक दिन भी अगर आप लोगों को अच्छा ट्रेड मिलता है तो आप लोगों को पूरे वीक का पैसा दे करके जाएगा।
लेकिन वहीं आप लोग अगर बार बार बिना किसी सेटअप पे एंट्री करेंगे तो आप लोग कभी भी एंट्री करेंगे तो या तो वह प्रॉफिट दे करके जाएगा या लॉस दे करके जाएगा। तो आप लोगों को हमेशा दोनों सिचुएशन में एक को आप लोगों को होना ही होना है, ये कन्फर्म है, या तो नुकसान देगा या प्रॉफिट देगा। तो वहाँ पे आप लोगों की हाई प्रोबेबिलिटी होती है कि आप लोगों को वहाँ पे अपना नुकसान में ही बुक करना पड़ेगा, क्योंकि आप लोगों के अंदर डर होगा कि बिना किसी सेटअप पे जब भी कोई ट्रेड ले लेते हैं तो वहाँ पे डर बना रहता है कि यहाँ पे हम गलत हैं। लेकिन अगर आप लोग किसी फिक्स सेटअप पे जब ट्रेड लेते हैं तब आप लोगों के पास एक स्टॉप लॉस होता है और एक टारगेट होता है, या आप लोगों को किसी डेटा पॉइंट के माध्यम से अगर ट्रेड लिए तो आप लोग किसी डेटा पॉइंट के माध्यम से ही एग्जिट करेंगे। लेकिन अगर आप लोग बिना किसी डेटा पॉइंट के अगर एंट्री करते हैं तो वहाँ पे आप लोगों के मन में डर बना रहेगा। भले ही मार्केट आप लोगों के डायरेक्शन में जाएगी, लेकिन वह अगर जैसे ही आप लोगों के विपरीत अगर मार्केट जाती है थोड़ा भी, तो वहाँ पे आप लोग अपना पोजीशन क्लोज कर लेंगे, फिर वो आपके डायरेक्शन में भी जाएगी, तभी आप लोग पैसा नहीं बना पाएंगे। लेकिन जब वही किसी सेटअप पे अगर आप लोग ट्रेड में एंट्री करते हैं तब आप लोग वहाँ पे इंतज़ार करेंगे किसी सेटअप बनने के लिए या किसी डेटा पॉइंट से एग्जिट करने के लिए। फिर बात करें अगर हम सत्रह मार्च की, सत्रह मार्च के दिन एक्सपायरी का दिन था, तो एक्सपायरी के दिन हम अपने ऑप्शन चेन के डेटा पॉइंट को ज़्यादा कंसीडर नहीं करते हैं। थर्सडे के दिन छोड़कर बाकी अदर डे में आप लोग ऑप्शन चेन के डेटा पॉइंट को फॉलो कीजिए। हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते हैं कि हम आप लोगों को अपना बेस्ट से बेस्ट दें, जिससे आप लोग भी प्रॉफिट बना सकें। आप लोगों को यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं, और यदि आप लोगों को इस वीडियो से कुछ नया सीखने के लिए मिला हो तो इस वीडियो को लाइक करें, जिससे हमें मोटिवेशन मिले आने वाले समय में और भी वीडियो क्रिएट करने के लिए। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपका दिन शुभ हो।